हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आपका मेरी चैनल medhealth support में। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लिंग में होने वाली जलन के बारे में, यानी कि penile burning sensation के बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। तो चलिए शुरू करते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को भी क्लिक कर ले ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि ling me jalan क्या होती है। दोस्तों, ling me jalan hona किसी व्यक्ति को शारीरिक व मानसिक रूप से परेशान कर देने वाली स्थिति हो सकती है। यह स्थिति खास तौर पर किशोरावस्था में मानसिक रूप से ज़्यादा प्रभावित करती है, क्योंकि वे अक्सर अपने यौन अंगों के विकास को लेकर काफ़ी चिंतित रहते हैं। लिंग में जलन महसूस होना काफ़ी दर्दनाक स्थिति हो सकती है, जिससे व्यक्ति की यौन गतिविधियां ही नहीं बल्कि सामान्य जीवन भी काफ़ी प्रभावित हो जाता है। दोस्तों, बात करते हैं कि लिंग में जलन क्या होता है। दोस्तों, लिंग के अगले हिस्से यानी कि ग्लांस के किसी भाग में जलन महसूस होने की स्थिति को ling me jalan कहा जाता है। इसके अलावा जलन लिंग की ऊपरी चमड़ी यानी कि फोर स्किन या फिर अंदरूनी भाग यानी कि शाफ्ट में भी महसूस हो सकती है। और इस स्थिति के कुछ मामलों में लिंग पर दाने या फफोले बनना, चकत्ते, खुजली या पेशाब में खून आना वगैरह जैसी समस्याएं देखी जाती है। दोस्तों, लिंग में होने वाली जलन के लक्षणों की बात करें तो लिंग में जलन होना कोई विशिष्ट रोग नहीं होता है, बल्कि यह खुद में ही किसी रोग का लक्षण होता है। हालांकि इस स्थिति के साथ अक्सर अन्य लक्षण भी देखे जा सकते हैं। तो लिंग में जलन के साथ होने वाले कुछ और लक्षणों के बारे में हम आपको बताएंगे जो प्रजनन व मूत्र प्रणाली संबंधी अन्य अंगों को भी प्रभावित कर सकते हैं, जैसे कि पेशाब में खून आना यानी कि हेमेट्यूरिया, पेशाब में दर्द या दिक्कत महसूस होना यानी कि डिसयूरिया, लिंग से पस निकलना यानी कि मवाद निकलना, सेक्स के दौरान दर्द होना, पेट दर्द, पीठ में दर्द, पेल्विस या ग्रोइन में दर्द होना, स्खलन में दर्द होना, लिंग की त्वचा पर चकत्ते या दाने होना, लिंग में दर्द, खुजली या लालिमा वगैरह होना। लिंग में जलन होने के साथ कुछ और भी लक्षण विकसित हो सकते हैं जो शरीर के किसी दूसरे हिस्से से संबंधित होते हैं, जैसे कि ठंड लगना, थकान, बुखार, गले में दर्द होना, खांसी होना, शरीर के अन्य हिस्सों में दर्द होना है जैसे कि बदन दर्द होना, त्वचा के किसी हिस्से में खुजली महसूस होना, उल्टी होना या फिर जी मिचलाना। इसके अलावा लिंग में जलन के कुछ अन्य लक्षण भी पैदा हो सकते हैं जो किसी गंभीर शारीरिक समस्या का संकेत देते हैं और इन लक्षणों के महसूस होने पर जल्दी से जल्दी डॉक्टर को दिखाकर जांच करवा लेनी चाहिए। और ये लक्षणों की बात करें तो दोस्तों, 101 डिग्री फ़ारेनहाइट या उससे अधिक बुखार होना, पेशाब न कर पाना, ग्रोइन के आसपास सूजन व लालिमा हो जाना, लिंग की आकृति खराब हो जाना खासतौर पर चोट लगने पर और अचानक से वृषण में दर्द होने लगना।
दोस्तों, ling me jalan kyu hoti hai, इसके क्या कारण हैं? तो दोस्तों, पेनिस यानी कि ling me jalan hona कोई रोग नहीं है, यह वास्तव में एक लक्षण है जो विभिन्न प्रकार की स्थितियों के कारण विकसित हो सकता है। इसके कारण का पता लगाने के लिए डॉक्टर पेनिस में जलन के साथ होने वाले अन्य लक्षणों की जांच करते हैं। कुछ मामलों में पेनिस को ज़्यादा रगड़ने से भी जलन विकसित हो सकती है और एक रिसर्च के मुताबिक रगड़ से होने वाले पेनिस में जलन के मामले ज़्यादातर सड़क दुर्घटनाओं से संबंधित थे। हालांकि कुछ अन्य स्थितियां भी हैं जिसमें लिंग में अधिक रगड़ होने के कारण जलन होने लगती है, जैसे कि अधिक जोरदार हस्तमैथुन करना, अधिक तीव्रता से सेक्स करना, अधिक टाइट पैंट पहनना जो व्यायाम या अन्य शारीरिक गतिविधियां करने के दौरान लिंग से रगड़ खाती हो, किसी खुरदुरे या फिर कठोर तौलिए के साथ लिंग को पोंछ कर साफ करना। इसके अलावा यदि व्यक्ति हस्तमैथुन करने या यौन संबंध बनाने के दौरान किसी लुब्रिकेंट का इस्तेमाल नहीं कर रहा है तो भी उसको लिंग में जलन होने का खतरा बढ़ सकता है। कुछ और भी स्थितियां हैं जिनके कारण लिंग में जलन और अन्य समस्याएं पैदा हो सकती हैं, जैसे कि मूत्रपथ में इन्फेक्शन होना, यूरेथ्राइटिस होना, लिंग में ईस्ट इन्फेक्शन हो जाना, प्रोस्टेटाइटिस या गोनोरिया या फिर पेनिस कैंसर। दोस्तों, लिंग में या पेनिस में जलन होने से रोकथाम कैसे करें? तो पेनिस में जलन कई अलग अलग स्थितियों के कारण हो सकती है। उन स्थितियों के अनुसार बचाव भी अलग अलग तरीके से किए जा सकते हैं। अगर अधिक तीव्रता से सेक्स करने के कारण लिंग में जलन हो रही है तो एक अच्छी लुब्रिकेशन वाली कॉन्डम का इस्तेमाल करके इस स्थिति से बचाव किया जा सकता है। हस्तमैथुन करने के दौरान भी इस बात का ध्यान रखना जरूरी है कि लिंग पर अधिक दबाव न दें और न ही नाखून वगैरह को रगड़ लगने दें। इसके अलावा त्वचा संबंधी अन्य बातों का भी ध्यान रखकर भी लिंग में जलन होने से रोकथाम की जा सकती है, जैसे कि सबसे पहले बात करते हैं स्वच्छता का ध्यान रखना। रोज़ाना अपने लिंग को किसी हल्के साबुन व गुनगुने पानी के साथ धोकर साफ रखने से इन्फेक्शन वगैरह होने से बचाव किया जा सकता है और इसीलिए रोज़ाना अपने लिंग के सभी भागों और अंडकोश की थैली को अच्छे से धोना चाहिए। दूसरा है दोस्तों, आराम से वह अच्छी तरह से सुखाना। नहाने के बाद अपने लिंग को अच्छे से सुखा लें, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि आप लिंग को रगड़े नहीं, किसी कपड़े से रगड़ने की बजाय हल्के हल्के पोंछ के सुखा लें। उसके बाद दोस्तों, उचित कपड़े पहने। ऐसे कपड़े न पहने जो अधिक टाइट हो या जिनके अंदर से हवा ना गुजर सकती हो। लोगों को इस बात का पता होना भी जरूरी है कि कैसे स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं आपके लिंग को प्रभावित करती है। उदाहरण के लिए, यदि किसी व्यक्ति को डायबिटीज़ है जिसे नियंत्रित करना मुश्किल हो रहा है तो उनके लिंग में इन्फेक्शन होने का खतरा अधिक बढ़ जाता है। और इसके अलावा यदि किसी व्यक्ति को यौन संचारित इन्फेक्शन है तो उसके कारण भी व्यक्ति के लिंग में जलन हो सकती है। दोस्तों, पेनिस में जलन का परीक्षण कैसे किया जाता है? तो पेनिस में जलन होना कोई विशिष्ट बीमारी नहीं है, बल्कि एक लक्षण है और इसीलिए इसका परीक्षण करने के लिए कोई विशेष टेस्ट भी उपलब्ध नहीं है। इस स्थिति की जांच करने के लिए डॉक्टर सबसे पहले मरीज का शारीरिक परीक्षण करते हैं, जिसमें लिंग की बारीकी से जांच की जाती है। इसके अलावा स्थिति की पुष्टि करने के लिए परीक्षण के दौरान कुछ सवाल भी पूछे जा सकते हैं, जैसे कि आपको कितने दिन से पेनिस में जलन हो रही है, क्या पेशाब करते हैं या स्खलन के समय आपको दर्द होता है, क्या आपको जननांगों के आसपास कोई चकत्ता या त्वचा में बदलाव दिखाई दे रहा है, आपको जलन के साथ साथ खुजली भी हो रही है, क्या आपके लिंग से कोई पस यानी कि मवाद या अन्य पदार्थ निकलता है, आपने हाल ही में कोई नया साबुन या अन्य प्रोडक्ट इस्तेमाल किया है? यदि आप सेक्सुअली एक्टिव है तो आपने हाल ही में असुरक्षित यौन संबंध तो नहीं बनाए? आपके एक से अधिक यौन साथी तो नहीं है? हाल ही में आप कोई दवा तो नहीं ले रहे हैं? यदि हाँ तो फिर कौन सी दवा ले रहे हैं? ये सारे सवाल आपको पूछे जा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं कि पेनिस में जलन का इलाज कैसे किया जाता है। दोस्तों लिंग की जलन को ठीक करने के लिए कोई विशिष्ट उपचार नहीं है, क्योंकि यह स्थिति अलग अलग प्रकार के रोगों के कारण हो जाती है और इसीलिए पेनिस में जलन का इलाज उसका कारण बनने वाली स्थिति के अनुसार किया जाता है। यदि किसी प्रकार की रगड़ लगने के कारण लिंग में जलन विकसित हुई है तो उसे खुद से ठीक होने के लिए उपयुक्त समय दें। इस दौरान कोई भी ऐसी गतिविधि ना करें जिससे स्थिति खराब हो। रगड़ के कारण होने वाली जलन आमतौर पर अपने आप ठीक हो जाती है और इनमें से कुछ स्थितियां का घर पर भी इलाज किया जा सकता है। यदि किसी अन्य प्रकार के रोग या इन्फेक्शन के कारण लिंग में जलन हुई है तो स्थिति के कारण जानकर उसका इलाज शुरू किया जाता है। बैक्टीरियल व वायरल इन्फेक्शन का इलाज करने के लिए एंटीबायोटिक व एंटीवायरल दवाएं दी जाती हैं। पेनिस में सूजन, लालिमा व जलन वगैरह को कम करने के लिए कुछ विशेष प्रकार की क्रीम भी दी जा सकती है। दोस्तों ling me jalan होने से क्या जटिलताएं हो सकती है, अगर हम उसकी बात करें तो ling me jalan से ज़्यादातर मामलों में कोई हानिकारक स्थिति नहीं होती है, लेकिन कुछ मामलों में यह एक गंभीर स्थिति का संकेत होती है। इसीलिए यदि इस स्थिति की समय पर जांच करके इलाज शुरू ना किया जाए तो यह गंभीर जटिलताओं को जन्म दे सकती है और स्थायी रूप से क्षतिग्रस्त कर सकती है। यदि लिंग में जलन के अंदरूनी कारणों का पता लग गया है तो डॉक्टर द्वारा बताई गई इलाज प्रक्रिया का पालन करें। ऐसा करने से इससे होने वाली जटिलताएं विकसित होने के खतरे को कम किया जा सकता है। लिंग में जलन के संभावित रूप से कुछ जटिलताएं विकसित हो सकती हैं, जैसे कि बांझपन होना, लिंग पर स्कार निशान बनना, लिंग का छेद संकुचित हो जाना या फिर लिंग से इन्फेक्शन फैल जाना जैसी कुछ जटिलताएं हो सकती हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी ज़रूर करें।